नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। प्रतियोगी परीक्षाओं में पेपर लीक, cheating रोकना एक चुनौती है। मोदी सरकार ने इस दिशा में बड़ी पहल की है और लोकसभा में Public Examination Bill लेकर के आई, जो कि पास हो गया है। आज इसे राज्यसभा में पेश किया जाएगा। राज्यसभा से पास होकर के राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होने के साथ ही ये बन जाएगा कानून। इस कानून में पुलिस के पास बिना किसी वारंट के संदिग्धों को गिरफ्तार करने तक का अधिकार होगा और सजा तीन साल से लेकर के दस साल तक होगी। एक करोड़ रुपए तक का जुर्माना लग सकता है। सबसे बड़ा सवाल ये कि ये बिल जब कानून बनेगा तो फिर कौन-कौन सी प्रतियोगी परीक्षाएं इसमें कवर होंगी। तो आपको बता दें कि UPSC यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो परीक्षाएं लेता है, SSC staff selection commission, railway भर्ती बोर्ड, बैंकिंग, नीट, मेडिकल और इंजीनियरिंग समेत वो तमाम परीक्षाएं इसके दायरे में आएंगी। ये बिल दसवीं या बारहवीं की परीक्षाओं पर लागू नहीं होगा। ये राज्यों की परीक्षाओं पर भी लागू नहीं होगा, क्योंकि कई राज्यों में नकल को लेकर के अपना कानून है। इसमें किसी परीक्षा का क्वेश्चन पेपर या आंसर की लीक करना, क्वेश्चन पेपर या आंसर की लीक करने में किसी के साथ शामिल होना, बिना अनुमति क्वेश्चन पेपर या ओ एम आर सीट अपने पास रखना, परीक्षा के दौरान किसी से जवाब लिखने के लिए मदद लेना, परीक्षा दे रहे कैंडिडेट को डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से मदद करना, एग्जाम आंसर शीट या ओ एम आर सीट के साथ छेड़छाड़ करना, कॉपियों के मूल्यांकन में बिना अनुमति छेड़छाड़ करना, सरकारी एजेंसी द्वारा तय परीक्षा के मानकों का उल्लंघन करना, पब्लिक एग्जाम के लिए सिक्योरिटी मानकों का उल्लंघन करना, किसी एग्जाम कंप्यूटर सिस्टम या नेटवर्क में छेड़छाड़ करना, नकली एडमिट कार्ड जारी करना या नकली एग्जाम कराना, किसी एग्जामिनेशन अथॉरिटी को धमकाना या काम करने से रोकना शामिल है। इस बिल में इस बात का ध्यान रखा गया है कि इससे अभ्यर्थियों का नुकसान न होने पाए, क्योंकि ये पेपर लीक कराने और cheating कराने का काम जो है बाकायदे गैंग्स करते हैं, लिहाजा उन्हीं को टारगेट किया गया है कि किसी तरीके से उनका रास्ता रोका जाए, अदरवाइज जो योग्य अभ्यर्थी होते हैं उनका पूरा करियर बर्बाद हो जाता है। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट जरूर कीजिएगा। रहिए बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.